Hello traders and welcome back to the channel. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ ब्रेकआउट स्विंग ट्रेड स्ट्रेटजी। ये क्या स्ट्रेटजी में क्या सब चीज़ें रहने वाली हैं तो पूरा डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी लोग को यहाँ पे मैंने आज पोल भी डाला हुआ था टेलीग्राम पे एक्चुअली, तो वहाँ पे बहुत सारी क्वेरीज आई थी कि आप swing stocks कैसे निकालते हो वो चीज़ें आप बताओ, और स्ट्रेटजी वगैरह के लिए इन सब के लिए काफ़ी ज़्यादा वोट्स आई थी। ठीक है, तो मैं आपको इस वीडियो में ये कवर करूँगा, बिल्कुल सिंपल स्टेप्स के साथ बताऊँगा कि कैसे आप swing stocks निकाल सकते हो, और सेकेंड चीज़ बताऊँगा breakout swing trading strategy कि कैसे ब्रेकआउट वाले जो स्टॉक्स होते हैं पैटर्न बेस पे उनमें हम कैसे आठ से दस परसेंट का रिटर्न, मिनिमम आठ परसेंट तक का रिटर्न कैसे कैप्चर कर सकते हैं। ठीक है, तो डिटेल में वीडियो रहेगी, पूरा आराम से देखिएगा, आप रिलैक्स होकर बैठ जाइए, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन काफ़ी लोग का ये भी क्वेश्चन था कि आप स्विंग ट्रेडिंग चैलेंज स्टार्ट नहीं कर रहे हो, आप ऑप्शन बाइंग आपने स्टार्ट कर दिया है चैलेंज और कंप्लीट भी कर दिया है, सेकंड कर रहे हो स्टार्ट, लेकिन फ्यूचर्स का नहीं कर रहे हो आप, जैसा एक लॉट से बोला था। तो देखो मुझे रिस्पॉन्स नहीं दिखाई दिया इस वजह से, वोट्स भी आज उस पर काफ़ी कम थे स्विंग ट्रेडिंग चैलेंज वाले पे। That's why अगर इस वीडियो पे 2000 लाइक्स आएंगे, ठीक है, 2000 लाइक्स का टारगेट है, तो मैं ये समझ जाऊंगा कि कम से कम 2000 लोग इन्वेस्टेड हैं फ्यूचर स्विंग ट्रेडिंग चैलेंज के लिए, तो फिर मैं वीडियो ज़रूर पोस्ट, फिर मैं स्विंग ट्रेडिंग का चैलेंज एक लॉट से, मतलब एक लॉट से हम फ्यूचर्स ट्रेडिंग करेंगे, एक अलग से डीमेट अकाउंट में रख के एक लाख, उसमें हम डेढ़ लाख रुपए डिप्लॉय करेंगे, एक लॉट लेंगे, उसमें जब प्रॉफिट हो जाएगा तब दूसरा लेंगे, उसमें जब लॉस हो जाएगा तो फिर दूसरा ट्रेड लेंगे, इस प्रकार से कुछ करेंगे। तो अगर 2000 लाइक्स आएंगे तभी मैं स्टार्ट करूंगा, क्योंकि मैं अकेला चैलेंज के, देखो मेरे को फ्यूचर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है स्विंग में, तो मैं चैलेंज मेरे लिए कोई ज़रूरी नहीं है, मेरे को ऑप्शंस में प्रॉब्लम थी तो मैंने अपने लिए चैलेंज लिया। अब जो मैं जो फ्यूचर्स वाला चैलेंज बोल रहा हूँ ये मैं आप लोग के लिए बोल रहा हूँ कि आप लोग अगर साथ में मेरे ट्रेड करोगे तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं अकेले चैलेंज करके क्या करूंगा, मेरा ऑलरेडी अब स्विंग का अच्छा चल ही रहा है, तो राइट। तो 2000 लाइक्स अगर आएंगे तो नेक्स्ट वीडियो उसी के बारे में रहेगी। अभी हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता दूं कि इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में आप कैश में भी swing stocks निकाल सकते हो, आप फ्यूचर्स में भी स्विंग ट्रेड स्टॉक्स निकाल सकते हो। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ फ्यूचर्स के या फिर सिर्फ कैश के निकलेंगे, दोनों में आप इस स्ट्रेटजी का इंप्लीमेंट कर सकते हो। टाइम फ्रेम की बात करें तो टाइम फ्रेम आपको डेली टाइम फ्रेम और वीकली टाइम फ्रेम दोनों यूज़ करना है, मतलब आप डेली के बेसिस पे अगर ब्रेकआउट मिल रहा है तो उसको भी यूज़ करना है, वीकली के बेसिस पे मिल रहा है तो वीकली को भी यहाँ पे हमें यूज़ करके यहाँ पे स्टॉक्स को निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले कुछ स्टॉक्स मैंने आप लोग के लिए निकाल के रखे हैं, वो मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा और बताऊंगा कि कैसे मैंने इनको फाइंड किया है, फिर हम ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटजी समझेंगे इनमें। ठीक है, अब जैसे मैंने कुछ टाइम पहले यहाँ पे एसआरएफ का चार्ट आप लोग के साथ शेयर किया था। एसआरएफ के पहले मैं इंडिगो ज़रा सा शेयर कर देता हूँ। ठीक है, इंडिगो सामने ही ओपन है। अब इंडिगो डेली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे चार्ट ओपन है। ठीक है, हम क्या देख रहे हैं इंडिगो में कि इंडिगो जब इसने अपना प्रीवियस ऑल टाइम हाई बनाया था जो कि था 12 जुलाई को, उसके बाद से 12 जुलाई के बाद नवंबर पूरा एंड हो गया, लेकिन अब ये अपने ऑल टाइम हाई को उसने ब्रेक नहीं किया है। तो जब ये इतना ज़्यादा ट्रैवल करके अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करेगा तो आपको नहीं लगता कि यहाँ से कुछ ना कुछ मोमेंटम ये देगा? फॉर एग्जाम्पल यहाँ से कुछ ना कुछ पाँच दस परसेंट ईजिली ये देगा, बड़े आराम से देगा, क्योंकि जब भी डेली अपना अब पर्टिकुलर कोई भी स्टॉक होता है, जब वो अपना 52 वीक हाई ब्रेक करता है या फिर अपना ऑल टाइम हाई का जो रिकॉर्ड है वो ब्रेक करता है, तो उसके बाद बहुत तेज़ी से मोमेंटम आता है। उस पॉइंट पे क्या होता है कि नए बायर्स वहाँ पे एंट्री करते हैं और एक अच्छा मोमेंटम होता है। तो सबसे पहले चीज़ आप कैसे स्टॉक्स को निकाल सकते हो, आप निकाल सकते हो जब 52 वीक हाई या फिर ऑल टाइम हाई यहाँ पे ब्रेक हो रहा है किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक का। जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो इंडिगो का क्या हो रहा है, ऑल टाइम हाई ब्रेक हुआ, तो यहाँ से मोमेंटम आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। और मैं आपको दूसरा स्टॉक्स दिखाता हूँ, अपोलो टायर्स। अपोलो टायर्स में भी क्या है, देखो अपोलो टायर्स में भी यहाँ से एक ट्रेंड लाइन मैंने बना दी है, लेकिन अगर मैं ट्रेंड लाइन ना भी बनाऊँ तो ये अपना अब यहाँ से जब हाई पूरा कंफर्मेशन के साथ ब्रेक कर रहा है तो यहाँ से क्या है कि एक अच्छा मोमेंटम आने की पॉसिबिलिटीज़ हमेशा यहाँ से रहती हैं। तो एक चीज़ आप देख लो, जब भी आपकी जो भी वॉच लिस्ट है, मैं फ्री एक वॉच लिस्ट आप लोग को दे दूंगा। जो मेरी दो वॉच लिस्ट हैं, एक स्विंग लार्ज कैप की स्टॉक है, वॉच लिस्ट है जिसमें 81 स्टॉक्स हैं, और एक स्विंग मिड कैप की है जिसमें 128 है। तो मैं आपको दोनों स्टॉक्स की वॉच लिस्ट टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे है। अगर लिंक काम ना करे तो आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे जाके Stocks Trader सर्च कर सकते हो, Stocks Trader NISM certified. वहाँ पे आपको लगभग 72,000 हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, वो वाला चैनल आपको ज्वाइन कर लेना है और कोई भी ज्वाइन नहीं करना है। और कोई भी अगर आपसे पैसे मांगता है हमारे नाम पे, डोंट पे एनीथिंग। हमारी Swing Community है जहाँ पे आप डीमैट अकाउंट ओपन करके free of cost life time के लिए जुड़ सकते हो, जिसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये आप चीज़ पता चल गई, पहला पॉइंट, पहली स्ट्रेटजी काइंड ऑफ अ थिंग कि आप कैसे ब्रेकआउट जब आता है 52 वीक हाई का या फिर ऑल टाइम हाई का, तो आपको यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी मिलती है एक मोमेंटम कैप्चर करने की किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मिड कैप में या सिर्फ लार्ज कैप में, स्मॉल कैप में ये चीज़ और ज़्यादा काम करती है। For example Apollo tyres mid cap में आता होगा आई गेस, लार्ज कैप में तो नहीं आता, तो मिड कैप में ही आता है। तो इसमें क्या है ना कि जब ये मोमेंटम अब यहाँ से करेगा, अब ये कैंडल जब इसकी क्लोज हो जाएगी जो ब्रेकआउट कैंडल है, और उसके बाद जब नेक्स्ट कैंडल इसका ये हाई ब्रेक करेगी तो उस पॉइंट पे हमें एंट्री करना है और स्टॉप लॉस हमें ब्रेकआउट कैंडल का लो रखना है। और आप वन रेशियो टू मार्क कर लेना, आपको ये वन रेशियो टू स्ट्रेटजी बड़े आराम से देके जाएगी। लेकिन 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 मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि आपको यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट प्रॉपर फॉलो करके चलना है। ये हर एक चीज़ में है, सिर्फ ऑप्शंस में ये इंप्लीमेंट नहीं होता है, स्विंग ट्रेडिंग में और ज़्यादा इंप्लीमेंट होता है। जब आप फ्यूचर्स ट्रेडिंग कर रहे हो तो लॉसेस के चांसेस और ज़्यादा होते हैं अगर आप विदाउट रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए कर रहे हो, ठीक है। ये एक हो गया कि कैसे आप ऑल टाइम हाई या 52 वीक हाई वाले स्टॉक्स में आप इंप्लीमेंट करके निकाल सकते हो। फिर इसके बाद आता है कि जब हम पर्टिकुलर ब्रेकआउट पे ट्रेड करते हैं, कैसे ब्रेकआउट पे ट्रेड करते हैं, ये तो हो गया कि ऑल टाइम हाई और 52 वीक हाई, लेकिन चांसेस ये भी होते हैं कि जब हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बेसिस पे जब निकालते हैं ना ब्रेकआउट, तब भी अच्छा मोमेंटम मिलता है। सामने आपके एग्जांपल है भारत फोर्ज, ये मैंने लास्ट वीडियो में आपको ट्रेड दिया था, ये swing futures one one ratio three risk reward वाली वीडियो में मैंने बताया भी था, और उसके बाद से मोमेंटम आ भी गया है, ठीक है।
देखो यहाँ पे ब्रेकआउट इसका रेजिस्टेंस है, हमने मार्क किया। जब ये रेजिस्टेंस बन गया तो अब जब ये दो पर्टिकुलर रेजिस्टेंसेस बन गए हैं तो हमें यहाँ पे क्या इंडिकेट हो रहा है कि यार यहाँ से एक ट्रेंड लाइन बन रही है, सेम हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर ली, यहाँ पे रेजिस्टेंस आया, ब्रेकआउट हुआ और हमने इसका हाई मार्क कर लिया कि जैसे इसका हाई ब्रेक होगा और हमें अपनी एंट्री बना लेनी है। तो हमने क्या किया, सिंपल चीज़ की, ये मार्क किया, एंट्री बनाई, इस पर्टिकुलर कैंडल पे हमारी एंट्री हुई और उसके बाद देखो मोमेंटम आ गया। परसेंटेज की बात करें तो कितना परसेंट हमें अभी तक मिल गया इसमें, अगर हम एंट्री पॉइंट से देखें तो हमें ऑलमोस्ट क्लोजिंग का अगर मैं देखूं तो तीन परसेंट के आसपास का गेन मिल गया है दो तीन दिन में ही। ये शायद एक दिन का ही है तीन परसेंट, ये देखो three point two four percent एक दिन का ही गेन है। तो ब्रेकआउट में आप कैसे कर सकते हो, 52 वीक हाई और ऑल टाइम हाई जब ब्रेक कर रहा है हॉरिजॉन्टली तब आप उसको एक ट्रेड बना सकते हो, ये हो गई ब्रेकआउट में। और जब कोई पर्टिकुलर रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर रहा है तब आप ब्रेकआउट के जोन पे एंट्री बना सकते हो। पहला एग्जांपल हो गया भारत फोर्ज, सेकंड में आपको एग्जांपल देता हूं यहाँ पे अपोलो टायर्स हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। इसके बाद है बजाज होल्डिंग्स का। अब बजाज होल्डिंग्स पे कैसा क्या है, देखो बजाज होल्डिंग्स पे एक एग्जांपल मैं आपको देके बताता हूँ कि यहाँ पे क्या हुआ। इन सबको मैं हटा देता हूँ, थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, ठीक है, ये मैं रिमूव कर देता हूँ। अब देखो यहाँ से हमने क्या हुआ, ये रेजिस्टेंस जोन बनाया। अब रेजिस्टेंस जोन जब हमने बनाया तो हमने क्या देखा, ये रेजिस्टेंस है यहाँ पे, ये रेजिस्टेंस है यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ पे रेजिस्टेंस है। तो ये हमें क्या इंडिकेट कर रहे हैं, ये एक रेजिस्टेंस जोन और ये क्या है, ये हमारा ब्रेकआउट पॉइंट है। तो ब्रेकआउट का जब पॉइंट का ब्रेकआउट का पॉइंट जो है उसका हाई जब ब्रेक होता है तो मतलब पर्टिकुलर हम इस कैंडल पे, यानी कि हम इस पर्टिकुलर कैंडल पे एंट्री करेंगे, ठीक है। लेकिन जब ब्रेकआउट पॉइंट पे जब हमारी एंट्री पॉइंट के दो दिन बाद भी, यानी कि दो कैंडल्स बन जाए यहाँ पे और फिर भी एंट्री ना आए, तो फिर आपको अवॉइड करना। फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्या हुआ, देखो ये पर्टिकुलर हाई हमने इसका मार्क कर दिया, मतलब ये हमारा एंट्री पॉइंट है, ये जो ब्लू लाइन है। लेकिन एक दो दो दिन निकल गए और एंट्री नहीं हुई, इसका मतलब आपको अवॉइड कर देना है। अगर सिर्फ एक कैंडल बने, यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल लगातार ब्रेकआउट दे जाए तो एंट्री करना है, नहीं तो अगर एक कैंडल ने भी पॉज ले लिया है, रिटेस्ट कर रही है, तो भी आप प्लान कर सकते हो। लेकिन अगर दो कैंडल बन गई, फॉर एग्जाम्पल एक कैंडल बनी, रिटेस्ट किया, चलो ठीक है, अगली कैंडल ब्रेकआउट आ रही है तो एंट्री कर सकते हैं। लेकिन इस पे भी नेक्स्ट कैंडल भी नीचे ही क्लोज हो गई तो फिर एंट्री नहीं करना। उस पॉइंट पे क्या होता है, ब्रेकआउट कंफर्मेशन के साथ नहीं आया है, बायर्स यहाँ पे एक्यूमुलेट नहीं हुए हैं और मोमेंटम नहीं आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ब्रेकआउट में जब आप काम करोगे आपको उस तरीके से ध्यान रखना है। फिर इसके बाद मैकडोवल का मैं एग्जाम्पल देता हूँ, कैसे हमने मैकडोवल में एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया था। देखो इसमें भी हमने सिंपल सा स्ट्रेटजी पे काम किया था कि आप या तो चार्ट पैटर्न बेस पे आप इनको याद कर लो, या तो अगर आपको ये पैटर्न्स आते हैं तो आप इन पे सिंपल सा आप क्या करो, आप इनको अगर समझ पा रहे हो। फॉर एग्जांपल आपको ब्रेकआउट वाले जो पैटर्न है, जैसे बुलिश रेक्टेंगल पैटर्न था ये, तो बुलिश रेक्टेंगल पैटर्न पे क्या हुआ, ये हमने मार्क किया स्ट्रेट मोमेंटम और फिर ये साइडवेज में चला। अब जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट आया, जैसे यहाँ से ये ब्रेकआउट आया और हमने यहाँ पे अपनी एंट्री बना ली, कैंडल क्लोज हो गई ऊपर, एंट्री बना ली, स्टॉप लॉस दिया जस्ट इसके कैंडल का नीचे का, और हमने वन रेशियो टू अपना मार्क कर लिया। आप देखो अगले एक दिन की कैंडल में हमें वन रेशियो टू मिल गया, और अगर आप और होल्ड कर पा रहे हो तो धीरे धीरे मोमेंटम अप साइड में धीरे धीरे आ रहा है। तो ब्रेकआउट पे आप क्या कर सकते हो, आप सिंपल सा थोड़ा थोड़ा मोमेंटम का टारगेट करो। ऐसा नहीं है कि आप बस 15-20% का, मैंने जैसा बोला 5% भी अगर आपको मिल रहा है, यहाँ पे तो 9.99 मतलब 10% के आसपास मिल गया, 8% मिनिमम हम टारगेट कर रहे हैं, तो उतना अगर आपको मिल रहा है ना, इट्स मोर देन इनफ। और अगर फ्यूचर्स में 3% 4% भी मिल रहा है तो वो आपका फाइव एक्स हो जाएगा, बिकॉज आपने मार्जिन को यूज़ करके वो 3-4% कमाया है। तो ये बेनिफिट्स हैं यहाँ पे फ्यूचर्स के, और थोड़ा थोड़ा मोमेंटम पकड़ोगे तो ज़्यादा अच्छी बात आएगी। जैसे अब यहाँ पे एक और मैं बताता हूँ आपको, महिंद्रा एंड महिंद्रा का एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, जो मैंने 52 वीक हाई वाली स्ट्रेटजी बताई। अब ये अपने ऑल टाइम हाई पे, अब देखो यहाँ पे क्या है, इस पॉइंट पे इसने अपना ऑल टाइम हाई मार्क किया, उसके बाद लगभग 2 महीने यहाँ पे साइडवेज में चला और अभी फिर से अपने ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट के पास आ गया है। तो जब ये ऊपर कैंडल एक क्लोज कर देगा, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल उसका हाई ब्रेक करेगी तो हम एंट्री बना लेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एंट्री बनती है, स्टॉप लॉस ये रखेंगे और वन रेशियो टू का हम अपना जैसा सीधा सीधा यहाँ पे लगा देंगे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। अब ये स्टॉक्स मैंने निकाले कैसे, तो वो मैं आपको बताता हूँ। देखो स्टॉक्स निकालने के लिए आपको सीधा सीधा यहाँ पे लार्ज कैप मिड कैप जो भी आपकी वॉच लिस्ट है आपको उस पर जाना है और वन बाय वन अब आपको मार्क करना है। अब 52 वीक हाई और ऑल टाइम हाई आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि यार ये अभी ऊपर नहीं गया, इसके मतलब ये ऑल टाइम हाई पे नहीं है, ठीक है। यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस जोन बन रहा है क्या, नहीं बन रहा है, ठीक है। आपको जैसे अब यहाँ पे हम देखें डेली टाइम फ्रेम वगैरह पे, आपको वीकली पे भी देखते रहना है, डेली पे भी देखते रहना है, ठीक है। अब जैसे हमने अपोलो ट्यूब्स दिया यहाँ पे, अब हम क्या करेंगे, हमने देखा यार यहाँ पे ये रेजिस्टेंस बन रहा है। अब ये रेजिस्टेंस मुझे पता कैसे चला, सामने दिख रहा है, ठीक है। अब इसके लिए काफ़ी लोग बोलते हैं स्क्रीनर दे दो कोई। देखो हर चीज़ के लिए किसी और पे डिपेंड होना इट्स नॉट वर्थ इट, आपको खुद के एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। सिंपल सा चीज़ हमने देखा, रेजिस्ट ये रेजिस्टेंस यहाँ पे है, ये रेजिस्टेंस यहाँ पे है, तो हमने उसी बेसिस पे यहाँ पे भी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन आ गई। अब कैंडल की क्लोजिंग नहीं हुई, अगर कैंडल की क्लोजिंग ऊपर हो जाती तो फिर हम क्या करते, कैंडल की क्लोजिंग होती और नेक्स्ट कैंडल पे इसका जब हाई ब्रेक होता तो हम एंट्री बना लेते और 8-10% यानी कि वन रेशियो टू हम इजीली लेके जाते हैं, ठीक है। तो ब्रेकआउट स्ट्रेटजी में कुछ इस तरीके से हमें काम करना है, ठीक है। जैसे कोलपल का मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि कोलपल ने कितना मोमेंटम दिया था यहाँ पे सिंपल से ब्रेकआउट पैटर्न पे, ठीक है। मतलब सिंपल सा ब्रेकआउट कैप्चर करने में मोमेंटम आया था, अभी मैंने रिमूव कर दिया था ताकि मैं आपको सामने बताऊं। देखो अब यहाँ पे पर्टिकुलर ये पॉइंट पे अगर आप देखो यहाँ से, ठीक है, यहाँ पे तो आपको दिख रहा है कि ब्रेकआउट आ चुका है, लेकिन उस पॉइंट पे क्या था, हमने जब इस तरीके से ट्रेंड लाइन बनाई जो कि सेम अभी हमने अपोलो ट्यूब्स में ट्रेंड लाइन बना के आपको बताई है, ठीक है, तो सेम यही था यहाँ, उसमें भी ऐसी कुछ विक आई थी तो हमने एंट्री नहीं की, ठीक है। जब नेक्स्ट कैंडल ने अपना ब्रेकआउट दिया, हाई ब्रेक किया और वन रेशियो टू पे हमने एंट्री बनाई, वन रेशियो टू पे एंट्री बनाई, लो स्टॉप लॉस और टारगेट वन रेशियो टू दिया, ज़्यादा भी नहीं दिया। देखो अगली दो कैंडल्स में टारगेट अचीव हो गया। उसके बाद बहुत ज़्यादा मोमेंटम आया और अभी भी मोमेंटम आप देखो आते ही जा रहा है। तो आपको करना क्या है, स्टॉक्स में ट्रेंड लाइन बनाओ, रेजिस्टेंसेस जहां पे बन रहे हैं उनके ब्रेक होने पे आप सीधा सीधा ट्रेड ट्रेड करो, उसके अलावा कोई और ज़रूरत आपको नहीं है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अगर आप 200 EMA का स्ट्रेटजी का यूज़ कर रहे हो तो और भी अच्छी बात है। 200 EMA strategy से आप और अभी अच्छे ट्रेड्स निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल 200 EMA क्या होता है, 200 EMA मैंने यहाँ से लगा लिया, आप इंडिकेटर्स में सर्च करके लगाओगे। जब भी ये 200 EMA अपने लाइन पे आता है पर्टिकुलर स्टॉक, तो हम वहाँ पे एंट्री बनाते हैं और ये टारगेट मिलता है। अब ये वीडियो की ये वीडियो मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ, मैंने कहा स्विंग ट्रेडिंग कोर्स में ये वीडियो शेयर की है, तो यहाँ पे आप जाके देख सकते हो हाउ टू फाइंड, यहाँ पे देखो 200 EMA swing strategy, तो ये आप जाके देख सकते हो, ठीक है। कोर्स वगैरह पूरा फ्री डला है, कोई कोर्स लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, पूरा पूरा यहाँ पे फ्री कोर्स है जो स्विंग ट्रेडिंग के लिए इनफ है I guess. उसके अलावा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिंपल रहता है स्विंग ट्रेडिंग में टर्म्स। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप मोमेंटम आया, फिर उसके बाद इसने वापस 200 EMA टच किया, फिर आपने बाई किया, फिर मोमेंटम आया। लेकिन 200 EMA में होता क्या है, आपको तुरंत रिटर्न्स नहीं मिलते हैं, मतलब इंस्टेंट गेन्स नहीं मिलते, आपको वेट करना पड़ेगा, कैश में लेना पड़ेगा, तब जाके गेन्स मिलते हैं, ठीक है। तो ये 200 EMA आप डिटेल में वीडियो देख सकते हो, आपको समझ में आ जाएगा। तो कैसे करना है आपको, 52 वीक हाई या ऑल टाइम हाई मार्क करो, उसके ब्रेकआउट पे आप काम कर सकते हो, या तो आप सीधा सीधे जब पर्टिकुलर पर्टिकुलर स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से या 52 वीक हाई से वापस लौट रहा है और इस तरीके का रेजिस्टेंस जोन बना रहा है, तो उस पॉइंट पे आप जाके काम कर सकते हो, ठीक है। आप इसमें रिस्क मैनेज कैसे करोगे, तो आपको पैसा उतना ही डालना है, आपको आपके सामने स्टॉप लॉस आपको पता है कि यार आपका जो रिस्क कैपिटाइट है वो आपको अच्छे से पता है, मुझे नहीं पता, आपको ज़्यादा बेटर पता है। फॉर एग्जाम्पल आपको फॉर एग्जाम्पल के लिए दस रुपये का स्टॉप लॉस बन रहा है, ठीक है, सौ क्वांटिटी आपने ली है, तो मतलब उस पर अपना जो लॉस होगा वो कितने का होगा, थाउजेंड रुपीज़ का। तो आप अगर आपको थाउजेंड रुपीज़ आप बियर कर सकते हो तो अच्छी बात है, अगर आपको ज़्यादा लग रहा है तो आप क्वांटिटीज़ कम कर लो। स्टॉप लॉस सेम रखना है, स्टॉप लॉस के साथ हमें छेड़खानी नहीं करनी है। अगर फ्यूचर्स में कर रहे हो तो फिर तो लॉट एक फिक्स आएगा, उसी में आपको अगर कंफर्टेबल लग रहा है कि हाँ आपको अच्छा खासा यहाँ पे मोमेंटम मिलेगा तो आप ठीक है, नहीं तो फिर स्टॉप लॉस आप जो छोटा जहाँ पे बन रहा हो या तो फिर आप उनको ले सकते हो, ठीक है। और जैसे कुछ आपको मैं स्टॉक्स बता के जाता हूँ तो अपोलो टायर्स है, ठीक है, ये मैं बता के जा रहा हूँ आपको, आप ट्रैक इनको करिएगा, क्या होगा इससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। आप इनको ट्रैक करिएगा, आप ट्रेड मत करिएगा, आप इनको अभी ट्रैक करिएगा कि ये कैसा परफॉर्मेंस यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है, आप बस ट्रैक करते जाइएगा। अब इंडिगो यहाँ पे ले लो तो ले देते हैं, इसको आप ट्रैक करिएगा। फिर है एस आर एफ, तो इसको भी आप ट्रैक करिएगा। S R F weekly time frame पे है, ठीक है, जैसे वीकली टाइम फ्रेम पे ये एस आर एफ है। जैसा पैटर्न हमने अभी देखा किसमें, कोलपाल में देखा, सेम पैटर्न यहाँ पे अभी किसमें बन रहा है, एसआरएफ में। एंट्री कहाँ करेंगे, जब ब्रेकआउट रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज कर जाएगा उसके हाई पे, स्टॉप लॉस कैंडल का लो, और टारगेट कहाँ तक का रखना है, फिर वन रेशियो वन नहीं, आपको जो प्रीवियस रेजिस्टेंस दिख रहा है ना, अगर वो ज़्यादा पॉइंट्स का है तो वो आप रख के यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। सिंपल सी चीज़ें हैं। इस तरीके से swing stocks आप निकालोगे और इसी स्ट्रेटजी पे भी काम करोगे तो भी मोर देन इनफ है। लेकिन मैं ज़्यादा 200 EMA को प्रेफर करता हूँ बिकॉज उसकी एक्यूरेसी 99% मैं बोलूँगा ट्रेडर्स, बहुत रेयर ऐसे स्टॉक्स हैं। मिड कैप और स्मॉल कैप में मैं 200 EMA को इंप्लीमेंट नहीं करता हूँ, ठीक है। लार्ज कैप में मैंने बहुत रेयर ऐसे बहुत ही रेयर देखा है जब 200 EMA strategy failed हुई हो, तो उस पर ज़्यादा फोकस करिएगा, ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स की पॉसिबिलिटी आपको वहाँ देखने के लिए मिलेगी। So that's all guys, channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। 2000 लाइक्स आएंगे तो हम स्विंग जो चैलेंज हमने प्लान किया है फ्यूचर्स का वो हम स्टार्ट कर देंगे, बहुत जल्द स्टार्ट कर देंगे। 2000 लाइक्स जब आएंगे उसके अगले दिन से ही हम चैलेंज को स्टार्ट कर देंगे traders. So that's all guys, thank you for watching this video.